चलिए अब जरा मैं आपसे कुछ बात करूंगा, और क्योंकि आप लोगों ने मैजिकल कोर्स ज्वाइन किया हुआ है तो ये जो क्लास है ये आपको ऐप पर मिलेगी, Test Paper Analysis। क्योंकि Test Paper Analysis का बेनिफिट उन्हीं बच्चों को है जो बच्चे एक्चुअल में Test paper भी दे रहे हैं सीरियसली। अभी जरूर आपको Test Paper Analysis में कुछ जगह पे दिक्कत जाएगी, पर जैसे जैसे सिलेबस हो जाएगा आपका प्रॉब्लम भी कम होता जाएगा। तो सबसे पहले तो आप लोग अपने अपने स्कोर्स लिखिए, और स्कोर्स भी ऐसे लिखिए कि जिसमें मैं मैथ्स का स्कोर आपका आप अलग बताइएगा, एलआर का अलग बताइएगा और टोटल स्कोर अलग बताइएगा। तो आप लोग सबसे पहले तो स्कोर लिखिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि greatest integer function x square equal to greatest integer x plus two. अब याद रखिएगा क्वेश्चन को सॉल्व करने की फोर अप्रोचेज होती है। Number one method, number two logic, number three option, number four elimination. यानी आप ऑप्शन को एलिमिनेट करके भी निकाल सकते हो। अब ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन हो सकता है कई बच्चों को पता हो, कई को नहीं पता हो। अब अगर आपको नहीं पता है तो फिलहाल में जो mock paper beta are the roots of the equation whose roots are, एक इक्वेशन है जिसके रूट्स अल्फा बीटा है, तो ऐसी इक्वेशन जिसके रूट्स ये हो वो बताइए। आप दो तरीके हो सकते थे इसको करने के, आप चाहते तो एक इक्वेशन मान लेते जैसे x square plus five x plus six equal to zero, तो रूट्स हो गए माइनस टू माइनस थ्री, यानी अल्फा हो गया माइनस टू, बीटा हो गया माइनस थ्री। तो अब ऐसी इक्वेशन बतानी है जिसके रूट्स क्या हो, अल्फा प्लस टू मतलब जीरो, बीटा प्लस टू मतलब माइनस वन। अब आपके पास ऐसी इक्वेशन आना चाहिए जिसमें ये रखें तो x square minus sum of roots plus product of roots, तो केवल इतनी सी इक्वेशन आएगी एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, यानी कांस्टेंट टर्म जीरो होना चाहिए। अब ए की वैल्यू कितनी लिए बेटा आपने वन, बी की कितनी लिए फाइव और सी की कितनी लिए सिक्स। अब देखिए इसमें से कौन सा ऑप्शन हो सकता है। तो सबसे पहले सी टर्म नहीं है तो फोर है, four minus ten plus six ये हो रहा है, four A minus two B ये भी हो रहा है, ये दो कट हो गए बेटा, ये दो कट हो गए। अब यहां पर आइए, एक, एक ही वैल्यू तो वन है इन दोनों में, ठीक है। यहां से हम पकड़ेंगे क्वेश्चन को, हमें प्लस चाहिए तो फोर माइनस फाइव नहीं, अब यहां आ जाओ फाइव माइनस फोर, तो D is a right answer. यानी आपने बिना मेथड के भी इतने कम टाइम में क्वेश्चन को कर लिया। इतनी तो क्वाड्रेटिक आती होगी नाइन टेंथ की। पहले मैं आपको दस से बीस वो क्वेश्चन आइडेंटिफाई करवाता हूं जिससे आप स्कोर बढ़ा सकते थे, जिनके कम है, और जिनके ज्यादा है उनको तो स्पीड एक्यूरेसी पे काम करना होगा, उनसे भी मैं बात करता हूं, तो धीरे धीरे आप चीजें समझ पाएंगे।
का कोई डायरेक्शन नहीं। भाई पेपर बनाने वाले को डिसाइड करना है कि उसे क्या देना है और क्या नहीं देना है। आपको क्या आता है उससे मतलब नहीं, यानी आपको पूरे सिलेबस, आप किसी भी साल का पेपर उठाओ, सिलेबस के कम से कम दो तीन टॉपिक के क्वेश्चन नहीं होते, और ऐसे भी एक दो टॉपिक के क्वेश्चन आते हैं जो सिलेबस का पार्ट नहीं है। तो आपको जो पेपर मिले आप उस पेपर को सॉल्व करो। कभी मेरे पेपर में एलआर में एलआर और क्वांट होगा, कभी एलआर होगा केवल, कभी क्वांट ज्यादा दे दूंगा, क्योंकि मैं आपको हर तरह से तैयार करूंगा। तो आपको ये क्वेश्चन करना ही नहीं है किसी भी बच्चे को। अब जैसे देखिए इसमें बोला है if x square minus three x plus two is a factor of this then the value of p and q. देखिए अगर इस इक्वेशन का ये एक फैक्टर है तो इसका मतलब है ये इसका रूट्स है। जब आप इसको जीरो से इक्वेट करेंगे तो मिल गया वन और टू, तो वन और टू इस इक्वेशन के रूट्स में रख दीजिए, one minus p plus q equal to zero. अब आपके पास आ गया p minus q equal to one. देखिए कि p और q पूछा है तो फाइव माइनस फोर वन होता है, है ना, यही इसका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए इस क्वेश्चन में पूछा है then the value of x. अब इसको मेथड से सॉल्व करें तो इसको पहले ट्रांसफर करोगे, स्क्वायरिंग करोगे, जब जाके सॉल्व होगा, बहुत टाइम लग जाएगा। ऐसा ना करें आप। आप क्या करिए कि इसमें सिंपल सा तरीका ये है कि आप इसको ऑप्शन रखिए। अच्छा, under root negative not defined होता है। अब अगर आप ध्यान दो तो टू रखने पर माइनस फोर्टीन माइनस थर्टी, ये निगेटिव काफी बड़ा होगा, ये छोटा होगा तो टू नहीं होगा। ऐसे ही देख के पता चल रहा है नाइन थ्री या ट्वेंटी सेवन पर ये उससे बहुत ज्यादा है, थ्री भी नहीं होगा, यानी दो आंसर तो हंड्रेड परसेंट कट। अब सिक्स रख के देख लो, सिक्स थोड़ा बड़ा है, सिक्स का स्क्वायर हुआ थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स इंटू आपने थ्री करा तो one zero eight minus forty two minus thirty, देखो ये पॉजिटिव है, ये हो सकता है। ऐसे ही सिमिलरली यहां रखिए थर्टी सिक्स यानी seventy two minus forty two minus का five equal to six plus five. Solve करके देखिए इलेवन आ रहा हो, अगर इलेवन आ रहा हो वो सॉरी हाँ यहाँ पे तो ये आंसर है, और नहीं आ रहा हो तो बिना चेक करे ये लगा दीजिए। तो ये कहलाता है एलिमिनेशन मेथड, यानी आप श्योर हो, जबकि कई बच्चे बोलते हैं सर बहुत मिस्टेक होती है इसमें, आपको ये पता था ये दो है नहीं, एक चेक करने पर आपका पूरा आंसर आ गया। चेक करिए क्या आ रहा आंसर,